Hello everyone, welcome back to my channel. तो दोस्तों ये हम एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट करने जा रहे हैं। ASP.NET में एक वेबसाइट बनाएंगे जिस वेबसाइट का नाम होगा Institute Management System. और ये जो प्रोजेक्ट होगा इसमें अगर आप सपोज़ एक इंस्टीट्यूट है और उसके मल्टीपल ब्रांचेस चलते हैं किसी शहर में, तो आप उन सारे ब्रांचेस को इस एक पर्टिकुलर वेब एप्लीकेशन के थ्रू आप उसे मैनेज कर सकोगे। तो ये हमारा पहला पार्ट है और सारी चीज़ें हम आपको स्टेप बाय स्टेप बताएंगे। और आप बिना इस वीडियो को यार स्किप किए, बिना इस वीडियो को फॉरवर्ड किए आपको स्टेप बाय स्टेप हर एक प्रोसीजर को फॉलो करना है ताकि आप अच्छे से इस प्रोजेक्ट को बना सकें। अगर आप इसे स्किप करोगे, इसे फॉरवर्ड करोगे तो जाहिर सी बात है आप कोई भी स्टेप भूल जाओगे, मिस कर दोगे, तो यार ऐसे में आपके प्रोजेक्ट में आएगा एरर। ठीक है, तो इस वीडियो में हम दो टास्क करेंगे। पहला काम कि हम कैसे प्रोजेक्ट को क्रिएट करेंगे और दूसरा काम हम करेंगे कि लॉगिन फॉर्म की डिज़ाइन करेंगे और पॉसिबल हुआ तो हम इसका C# का कोड भी करेंगे कि कैसे हम इसे लॉगिन करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको जो आपको रिक्वायरमेंट होगी ना, बेसिकली इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए जो हमारी रिक्वायरमेंट होगी, तो सबसे पहले आपको क्या चाहिए, आपको सबसे पहले चाहिए विजुअल स्टूडियो 2010। ओके, सो 2010 या फिर कोई भी लेटेस्ट वर्जन आपके पास हो वो भी चलेगा। ठीक है, और उसके बाद आपको चाहिए एक SQL server. ठीक है, तो SQL server आपको चाहिए। तो मैं यहाँ पे जो यूज कर रहा हूँ वो है 2008, SQL server 2008। ठीक है, तो आपको विजुअल स्टूडियो 2010 या इससे कोई भी लेटेस्ट वर्जन अगर आपके पास है तब भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको एक SQL server database आपको यहाँ पे चाहिए। तो ये दो चीज़ आपको रिक्वायरमेंट होगी उसके लिए। तो भैया यहाँ पे देखिए आप, मेरा जो विजुअल स्टूडियो 2010 में यूज़ करता हूँ तो ये इंस्टॉल कर लिया है, आप इसे ओपन कर लेंगे। फिर यहाँ पर आपको मिलेगा एक मेनू जिसका नाम है फाइल। फाइल पे क्लिक करते ही आपको मिलेगा एक न्यू का ऑप्शन। तो न्यू पे आएंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पे बनाने जा रहे हैं वेबसाइट। जो वेबसाइट बनाने जा रहे हैं तो आपको यहाँ पे क्या सेलेक्ट करना है, वेबसाइट सेलेक्ट करना है। ठीक है, तो यहाँ पर आप वेबसाइट पे आप क्लिक करेंगे तो एक विंडो ओपन होकर आएगी। अब देखिए यहाँ पर आप वेबसाइट को विजुअल बेसिक में भी बना सकते हैं, मतलब कि रहेगा तो वो वेबसाइट ब्राउजर पर रन करेगा, पर वहाँ पे जो कोड होंगे, इंटरनल जो कोड होंगे, वो आप विजुअल बेसिक के जो कोड आप लिखते हैं उस कोड के थ्रू आप भी आप उसे बना सकते हैं। पर यहाँ पर जो हम बनाएंगे वो C# का होगा। तो I hope कि आप लोगों को पता होगा, जो लोग नहीं हैं, जो लोग नए आए हैं इस चैनल पे, जो लोग पहली बार सीख रहे हैं कि कैसे प्रोजेक्ट बनाना है, तो मैं उनके लिए बता रहा हूँ। आपको हमेशा यहाँ पे विजुअल C# select करना है। ठीक है, आपको करना है विजुअल C# select करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक ASP.NET empty website आपको ये सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ से देखिए यहाँ पर क्या ब्राउज, अगर आपको किसी पर्टिकुलर अपने मनपसंद लोकेशन पे आप इसे सेव करना चाहते हैं तो आप उसे यहाँ से वो पर्टिकुलर वो पाथ आप सेलेक्ट कर लो। ठीक है, और अगर बाय डिफ़ॉल्ट ही आपके डॉक्यूमेंट में जाएगा जहाँ पे विजुअल स्टूडियो 2010 नाम का फोल्डर होगा, उसके वेबसाइट नाम का एक फोल्डर होगा, उस फोल्डर में जो भी आप फोल्डर डिसाइड कर दोगे कि हाँ इस फोल्डर में मुझे सेव करना है, वहाँ पे जाके सेव हो जाएगा। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे इसका जो नाम है वो चेंज करना है। तो ये मैं इसे यहाँ से इसका नाम चेंज कर देता हूँ, it's ओके, Institute Management System, तो ये मैंने नाम दे दिया है। अब नाम देने के बाद आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक करना है। थोड़ा सा वेट करेंगे और फिर ये इस तरीके से यहाँ पे ये क्रिएट हो चुका है। तो हम चलेंगे सोल्यूशन एक्सप्लोरर पे, यहाँ पे देख सकते हैं सोल्यूशन एक्सप्लोरर। ओके, तो जिन लोगों के विजुअल स्टूडियो में सोल्यूशन एक्सप्लोरर नहीं दिख रहा है तो वो क्या करेंगे, वो जाएंगे यहाँ पे एक व्यू नाम का आपको एक मेनू मिलेगा, व्यू पे आएंगे, यहाँ पर आपको क्या मिलेगा, सोल्यूशन एक्सप्लोरर। इसका शॉर्टकट Ctrl+WNS है, ठीक है। तो आपको सोल्यूशन एक्सप्लोरर पे करना है क्लिक। जैसे आप क्लिक करोगे सोल्यूशन एक्सप्लोरर पे तो आपको ये विंडो ओपन होके आएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो प्रोजेक्ट है ये क्या है, Institute Management System. तो यहाँ पर ये क्रिएट हो चुका है। तो अब देखिए क्या है, यहाँ पर हमें फाइलें ऐड करनी है, फोल्डर ऐड करने हैं, ठीक है। जो भी ज़रूरी फाइलें होंगी उन्हें हम यहाँ पे अपलोड करेंगे। तो बेसिकली जो आपको प्रोजेक्ट होता है वो क्या होता है, प्रोजेक्ट क्या होता है, कलेक्शन ऑफ फाइल, ठीक है, फोल्डर। तो वन और मोर, एक या एक से ज़्यादा फाइल का कलेक्शन होता है आपका प्रोजेक्ट। तो अब देखो जो भी आप प्रोजेक्ट बनाते हो, आप चाहो तो डायरेक्टली यहीं पर पेज ऐड करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। यहाँ पर आप डायरेक्ट ऐड न्यू आइटम पे आओ और यहाँ से आपको क्या करना है, वेब फॉर्म जो है बनाना स्टार्ट कर दो। पर सबसे जो अच्छी चीज़ होती है कि आपको क्या करना चाहिए, फोल्डरिंग करना चाहिए। हर एक चीज़ का आपको फोल्डर क्रिएट करना चाहिए ताकि आपकी जो फाइलें हों वो ऑर्गेनाइज मैनर में हो। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे एक फोल्डर क्रिएट करेंगे। तो राइट क्लिक करेंगे, सबसे पहले न्यू फोल्डर, एक फोल्डर बनाते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे फोल्डर होगा, तो मान लीजिए ये होगा एडमिन के लिए, तो it's admin user. तो ये फोल्डर मैंने क्यों बनाया, क्योंकि जितनी भी फाइलें, जितने भी पेज होंगे एडमिन से रिलेटेड, ठीक है, जहाँ पे एडमिन टास्क करेगा, एडमिन की सारी फाइलें, सारे फॉर्म हम इसी पर्टिकुलर फोल्डर के अंदर रखेंगे। तो इससे क्या होगा कि जब भी आप एडमिन की किसी भी पेज को सर्च करोगे तो आपको आसानी से इस फोल्डर में मिल जाएगा। और अगर आप यहीं पर अगर आप इसे ऐड करते चले जाओगे तो होगा क्या कि यहाँ पे खिचड़ी हो जाएगी, पूरी तरह से खिचड़ी हो जाएगी। आपको कोई भी पेज सर्च करना होगा तो आपको मिल नहीं पाएगा, ठीक है। अब ऐसे में आसानी हो जाएगी। तो एडमिन का सारा पेज आपको यहाँ पे रख देना है। अब इसके बाद आपको फिर से एक फोल्डर क्रिएट करना है, ऐड न्यू फोल्डर। ये जो फोल्डर हो गया, अब इस फोल्डर का आप नाम दे देते हैं, मान लीजिए कि ब्रांच है आपके पास, ठीक है। तो ये ब्रांच यूज़र के लिए हो गया, जो भी ब्रांच के मैनेजर होंगे, स्टाफ होंगे, ठीक है। तो ये ब्रांच के लिए हो गया, तो इसका नाम दे दिया ब्रांच यूजर। अब ब्रांच की सारी जो पेजेस होंगे वो हम इस फोल्डर में रखेंगे। एक और हम फोल्डर यहाँ पे क्रिएट करते हैं और इसका नाम हम दे देंगे, सबसे ज़रूरी जो फोल्डर होता है वो इमेजेस, ठीक है। सारी आपकी जो इमेजेस होंगी आपकी इस वेबसाइट से रिलेटेड वो इस पर्टिकुलर फोल्डर में रखी जाएंगी। नेक्स्ट जो होगा एक और हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे, इमेज के बाद हम कर लेते हैं एक मास्टर पेज करके, ठीक है। तो मास्टर पेज आपको पता ही है, आप उसमें क्या करते हैं, हेडर फुटर को डिफाइन कर देते हैं और वही हेडर एंड फुटर हम सारे पेजेस में कॉल कर लेते हैं, ठीक है। तो यानी कि एक पेज में हमने हेडर फुटर डिसाइड कर दिया और उसी पेज को हम सारे पेज से लिंक कर देंगे, अटैच कर देंगे, ठीक है। अब ये मास्टर पेज, तो सारे जितने भी मास्टर पेज हम बनाएंगे उनको हम इस फोल्डर में रखेंगे, ठीक है। मास्टर मास्टर पेजेस कर दीजिए इसे, ओके, ज़्यादा अच्छा रहेगा। गुड। तो कितने बना मैंने, एडमिन बनाया, एडमिन यूज़र, फिर ब्रांच यूज़र, इमेजेस हो गए हमारे, और मास्टर पेज हो गया। एक हम और बना लेते हैं, मान लीजिए अभी के लिए एक फोल्डर हम और क्रिएट करेंगे, इसका नाम हम दे देते हैं it's developers, ठीक है, it's a developer side. मान लीजिए डेवलपर साइड से आपको कुछ करना है तो ये आपने फोल्डर बना दिया, ठीक है। तो ये इतनी फोल्डर यहाँ पे हमारे बन चुके हैं। अब जो भी आपको कोई भी यहाँ पे किसी पर्टिकुलर सेक्शन जैसे कि एडमिन ब्रांच या फिर अगर आपको मास्टर पेज क्रिएट करना है तो इन सारे फोल्डर में आपको उस पर्टिकुलर फाइल को यहाँ पे क्रिएट करना होगा। और अब हम चलते हैं इसमें जो पहला पेज हमारा होता है वो हम ऐड करते हैं। तो यहाँ पर राइट क्लिक करेंगे और आएंगे ऐड न्यू आइटम पे। यहाँ से आपको क्या करना है, यहाँ से विजुअल C# सेलेक्ट करना है, फिर यहाँ पर आपको एक वेब पेज लेना है। तो हम क्या ले रहे हैं, वेब पेज। और यहाँ पर आप देखोगे जैसे आप वेब पेज सेलेक्ट करोगे इसका जो नाम होगा ये क्या है, डिफ़ॉल्ट नाम, default.xpx। तो देखिए हर एक पेज का यानी हर एक लैंग्वेज, जैसे कि अगर मैं HTML की बात करूँ तो HTML में जो डिफ़ॉल्ट बाय डिफ़ॉल्ट जो फाइल होती है वो होती है index.html, ठीक है, इंडेक्स फाइल। और ASP.NET में आपका जो बाय डिफ़ॉल्ट जो पेज कॉल होता है, हम कह सकते हैं कंपाइलर जिसे कॉल करता है, वो क्या होता है, वो होता है default.xpx, ठीक है। तो आप इसके नाम को चेंज भी कर सकते हो या आप डिफ़ॉल्ट भी यूज कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, डिफ़ॉल्ट को ही यूज कर लेते हैं और इसी को हम क्या करेंगे, लॉगिन फॉर्म बनाएंगे। ओके, तो अब देखेंगे अभी क्या है, ये डिफ़ॉल्ट है। तो डिफ़ॉल्ट को मैंने क्या किया, चलो प्रोजेक्ट में नहीं, इसे किसी फोल्डर में नहीं डाला, बाहर रख दिया मैंने। हम इसे फोल्डर में भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पर हमने इसे क्या किया, ये हमारे प्रोजेक्ट के अंदर ही है, तो ये डिफ़ॉल्ट वाला पेज। अब ये जो पेज है, अब ये इस पेज के होते हैं, आप देख सकते हैं तीन व्यू होते हैं। पहला जो व्यू होता है डिज़ाइन व्यू, दूसरा क्या होता है सोर्स कोड, और एक तीसरा होता है स्प्लिट। इसमें 50-50, ऊपर आपको सोर्स कोड देखने को मिलेगा, नीचे आपको डिज़ाइन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो या तो मैं डिज़ाइन पे काम करता हूँ और या तो सोर्स कोड। टाइटल में आ जाओ तो देखो टाइटल में क्या होता है कि आपको यहाँ पे एक टाइटल दे देना होता है जो भी आपकी वेबसाइट है। जैसे कि मैंने दे दिया Institute Management System, ओके। तो ये आप देंगे तो ब्राउजर के जो टाइटल बार होगा उसमें ये लिख के आएगा Institute Management System. अब हमारे पास जो DIV जो आप देख रहे हो, इस DIV में हम क्या क्रिएट करेंगे, एक टेबल क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो टेबल के लिए क्या करोगे आप, डिज़ाइन व्यू में चलो और यहाँ से आप आ जाओ टेबल में, ठीक है, और यहाँ से इंसर्ट टेबल करेंगे। ये आपने किया, एक टेबल यहाँ पे इंसर्ट कर दिया, तो इस तरीके से आप देख सकते हो एक टेबल यहाँ पे बन गया है, ठीक है। अब ये एक टेबल बना जिसमें क्या है, इसमें है एक और दो रो आपको देखने को मिल रही है, ठीक है। तो एक टेबल में आपने बना दिया दो रो। तो इसमें क्या करेंगे, एक रो को हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं और आ जाते हैं इसमें। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, दो TD है, एक TD ये है और एक TD ये है। तो इसके लिए क्या करेंगे, जो हमारा पहला जो TD है, ये वाला TD, ठीक है, यहाँ पर आपको क्या देना है, एक तो हम अलाइनमेंट दे देते हैं और इस अलाइनमेंट को हम सेंटर कर देंगे।
ओके, अब अलाइनमेंट सेंटर जब हमारा ये हो जाएगा तो इस TD के अंदर हम क्या क्रिएट करेंगे, एक और हम यहाँ पे बनाएंगे टेबल, और इस टेबल का हम स्टाइल दे देंगे यहाँ पर एक, जो कि हो जाएगा it's not a style, ये आपको क्लास हम दे देते हैं यहाँ पे। अब क्लास क्या देना है हमें, ये आप यहाँ पे क्लास का नाम आप दे दीजिए it's style 1 करके। तो हमने यहाँ पे ये बना लिया, ये क्या कह रहा है क्लास, ओके। तो यहाँ पे टेबल हमारा देख सकते हैं, ये हमने एक और टेबल यहाँ पे बना लिया है। अब इसी जो आप देखेंगे तो मैं बता रहा हूँ ये हमारे पास क्या है, ये एक रो है, एक टेबल बनाया, उसके अंदर क्या बनाया, एक रो बनाया, और ये क्लास आपको कॉपी कर लेना है यहाँ से, ठीक है। और ये रो, इस रो के अंदर एक टीडी, और इसके अंदर आपने क्या किया, एक टेबल और यहाँ पर आपने क्रिएट किया, ठीक है। ये टेबल, और ये जो टेबल है इसमें आपको एक क्लास यहाँ पे दे दिया CSS style 1 नाम से। तो अब इस टेबल के अंदर हमें क्या क्या चीज़ें क्रिएट करनी है, यहाँ पर हम क्रिएट करेंगे एक कॉलम बनाएंगे। कॉलम आपको पता है TD control से बनता है कॉलम, ठीक है। तो ये कॉलम हम क्रिएट कर रहे हैं। अब ये जो कॉलम हम क्रिएट कर रहे हैं वो इसके अंदर कर रहे हैं ना, इस पर्टिकुलर टेबल के अंदर कर रहे हैं। अब यहाँ पर इस कॉलम का क्या करना है, आपको फिर से अलाइनमेंट यहाँ पे सेट करना है। एक मिनट, यहाँ पे क्या करेंगे, ये जो आप देख रहे हो, ठीक है, तो ये जो टेबल बन गया। अब इस टेबल के अंदर हम क्या करेंगे, इस टेबल के अंदर हमें क्रिएट करना है दो रो क्रिएट करना है। एक रो आपका ये हो गया, और यहीं पर हम क्रिएट करेंगे एक दूसरा रो, ठीक है। तो हमने यहाँ पे दो रो क्रिएट किया, और जो हमारा जो पहला रो है, इस पहले रो में हमें क्रिएट करना है एक कॉलम। तो यहाँ पर मैंने एक कॉलम क्रिएट कर दिया। अब ये जो कॉलम हमने क्रिएट किया है, इस कॉलम में हमें क्या लेना है, एक नीचे आएंगे, यहाँ पर हमें लेना है एक इमेज कंट्रोल। तो आप चलेंगे टूल बॉक्स में, यहाँ से आपको एक इमेज कंट्रोल जो है वो आपको यहाँ से लेना है, it's image control. ये हमने इमेज कंट्रोल ले लिया, इमेज की ID image 1, run at server. अब यहाँ पर हम कुछ चीज़ें और यहाँ पे असाइन करेंगे, जैसे कि अब इस कंट्रोल में हमें इमेज लगाना है तो वो कैसे हम लगाएंगे। तो इमेज लगाने के लिए सबसे पहले एक मिनट, हम चलेंगे डिज़ाइन व्यू में आ जाते हैं, ये ज़्यादा आसान रहेगा। तो ये आप देख रहे हो, अब यहाँ पर आपको इमेज लगाना है, तो यहाँ पे इसे राइट क्लिक करेंगे, इसकी प्रॉपर्टी में चलेंगे, प्रॉपर्टी ओपन आएगी, आ जाएगी यहाँ पे। अब यहाँ पे क्या कह रहा है, इमेज URL कहाँ से चाहिए आपको। तो आपको इमेज URL के लिए सबसे पहले मेरे पास एक फोल्डर है, मैं आपको बता दूँ जहाँ से मैं इमेज लेके आ रहा हूँ। तो ओके, तो यहाँ पर मैंने एक इमेज बना रखा है जिस, ठीक है, ये इमेज मैंने फोटोशॉप से क्रिएट किया है जिस पे लिखा हुआ है Institute Management System. तो ये इसी को हम यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो हम क्या करेंगे, इसे कॉपी करेंगे। इस इमेज को मैंने किया कॉपी और इस इमेज को हम क्या करेंगे, हमारा जो ये जो इमेज वाला फोल्डर है इसी फोल्डर में हम इसे क्या कर देते हैं, यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे ये इमेज आ गया लोगो नाम से। फिर अब हम क्या करेंगे, ये अपना इमेज कंट्रोल सेलेक्ट करेंगे, प्रॉपर्टी में चलेंगे। इसका एक इवेंट यहाँ पे प्रॉपर्टी होती है इमेज URL करके। तो यहाँ पर आपको वो पर्टिकुलर इमेज सेलेक्ट करना है जो आप यहाँ पे लगाना चाहते हो। तो आप चलोगे इमेज वाले फोल्डर में, यहाँ पे क्लिक करोगे, राइट हैंड साइड में सारे जो भी फाइलें होंगी वो आपको मिल जाएंगी। तो यहाँ पर एक ही इमेज फाइल है लोगो नाम से, आपने इसे सेलेक्ट किया और यहाँ पे करेंगे ओके पे क्लिक। तो जैसे आप ओके पे क्लिक करेंगे तो ये इमेज यहाँ पर आपको आसानी से यहाँ पे विजिबल हो जाएगी और ऑटोमेटिकली इसका जो कोड होगा वो यहाँ पे लिख जाएगा जो भी है, ठीक है। तो ये आपने यहाँ पे लगा दिया, इसे हाइट विड्थ जो भी आप देना चाहते हो ये ऑटोमेटिकली ले लेगा। अब आप इसे सेव कर लो। तो आपने इसे सेव कर लिया है। अब अगर आप इसे देखना चाहते हो तो क्या करेंगे, राइट क्लिक करेंगे और व्यू इन ब्राउज़र पे क्लिक करेंगे। तो थोड़ी देर में आपका जो डिफ़ॉल्ट ब्राउज़र होगा वो ओपन होकर आएगा और उसमें ये पर्टिकुलर जो फाइल होगी, ये पेज जो होगा ये रन करेगा। तो थोड़ा सा टाइम ले रहा है ये। अब इसके बाद ये हमारा जो पेज है ये ओपन होके आ जाएगा। 1 2 3, ओके। तो ये आप देख सकते हैं ऊपर आपको देख रहे हैं लोकल होस्ट और यहाँ पे सर्वर का नाम और फिर आपका जो एप्लीकेशन है वो और उस कौन सा पेज ओपन हो रहा है, डिफ़ॉल्ट पेज, ठीक है, ये आपको ओपन हो रहा है। तो थोड़ा सा आजकल गूगल क्रोम जो है वो स्लो चल रहा है। फर्स्ट टाइम जब आप उसे ओपन करोगे तो मतलब कम से कम 1 मिनट तो ले ही लेता है ओपन होने में। तो आप देख रहे हैं ना, ये इमेज देखो किस तरीके से आपको ये इमेज दिख रही है। अगर आप इस इमेज के हाइट विड्थ को थोड़ा थोड़ा सा कम करना चाहते हो तो आपको क्या करना है, एक काम हम करेंगे, यहाँ पर आ जाते हैं और कहीं भी, चाहे यहाँ पर चाहे यहाँ पर, आप इसकी एक हाइट सेट करोगे, ठीक है। तो आप इसकी एक हाइट या विड्थ सेट करोगे। तो पहले तो हम दे देते हैं विड्थ दे देते हैं, width colon sorry is equal to आपको यहाँ पे क्या देना है 200, ठीक है। अब उसके बाद हाइट, सॉरी not width, ये तो आपका विड्थ तो ठीक है, 1080 कर देते हैं विड्थ को। हमें क्या देना है, हाइट देना है, ठीक है। हाइट को हम रखेंगे यहाँ पे करीब 200 पिक्सल, ये इसे हमने सेव कर लिया। अब ज़रा सा अगर हम अपने इस पेज को रिफ्रेश करके देखते हैं कि किस तरीके से दिखता है, तो कम हुआ क्या, शायद कम हुआ है, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे कम कर सकते हैं। थोड़ा सा हम इसे और कम करेंगे, जैसे कि अभी के लिए हम इसे चाहते हैं 100, आधा, इसे मैंने आधा कम कर दिया। अब देखते हैं क्या होता है। तो इस तरीके से, ठीक है। तो इसे हम करते हैं 150 और आपको इसे सेव कर लेना है।
तो इस तरीके से ये हमारा इमेज दिखेगा आपको। तो अब यहाँ पर क्या करना है, हमने ये जो देना है इसे हमें सेंटर पे करना है, तो आपको इसे अलाइनमेंट दे देना है यहाँ पे, ठीक है। अलाइनमेंट is equal to यहाँ पर आप देखो सेंटर, तो ये इस तरीके से जो हमारा जो पहला रो था ये हमारा पहला रो यहाँ पे बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो TD close हो जाएगा, फिर TR close हो जाएगा। अब इसी टेबल में, ठीक है, तो ज़रा सा आप इसे इस तरीके से करो। इस टेबल में हमें क्या करना है, एक और यहाँ पे TR को, ठीक है, एक और हमने TR यहाँ पे क्रिएट किया। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक और यहाँ पे कॉलम क्रिएट करेंगे और इस कॉलम का हमें क्या करना है, अलाइनमेंट सेट कर देना है। अलाइनमेंट is equal to इसे भी क्या रखेंगे, सेंटर रख देते हैं, ठीक है। अलाइनमेंट सेंटर रखने के बाद हमें यहाँ पे इसका एक हेडिंग यहाँ पे देना होगा। तो हम यहाँ पे नीचे क्लिक करते हैं, यहाँ पर अंदर आ जाते हैं, इसमें हम एक हेडिंग 2 करके यहाँ पे दे देते हैं, कुछ हम टेक्स्ट लिख देते हैं लाइक welcome to ऐसे दे देते हैं, ठीक है, Coder Baba institute management SYS system, okay. तो ये मैंने दे दिया, इसे मैंने सेव कर लिया। अब जब आप इसे रिफ्रेश करोगे तो नीचे इसके आपको इस इंस्टीट्यूट का जो नाम होगा वो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। ये सेंटर में ही चला गया आपका इमेज। अब ये जो इमेज है आप इसे फुल विड्थ कर सकते हो, चाहो तो पूरा आप इसका जो भी स्क्रीन की साइज है जितनी उतनी आप यहाँ पे इसे सेट कर सकते हो। और नीचे आपको यहाँ पे जो भी आपके इंस्टीट्यूट का नाम, जो भी प्रोजेक्ट का नाम है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो ये एक डिज़ाइन हो गई। अब यहाँ पे क्या करेंगे, ये आपका जो दूसरा रो था ये भी आपका क्रिएट हो गया, ठीक है। तो ये जो टेबल था इस टेबल के अंदर आपने क्रिएट किए दो रो। अब ये दो रो क्रिएट हो गए तो अब हमारा जो ये टेबल है, कौन सा टेबल, ये वाला टेबल, इस टेबल का काम जो है यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। तो इस टेबल के हम बाहर आ जाते हैं। अब इस टेबल के बाहर आने के बाद हमें क्या क्रिएट करना है, एक पैनल कंट्रोल लेना है, ठीक है। तो हम लेंगे एक पैनल कंट्रोल, इसके जस्ट बाहर आ जाते हैं। अब यहाँ पर आपको लेना है पैनल कंट्रोल, चलेंगे टूल बॉक्स में। अब यहाँ से आपको मिलेगा एक पैनल कंट्रोल जिसका नाम PC होगा। ये रहा पैनल कंट्रोल, ये ले लिया मैंने पैनल कंट्रोल। अब ये जो हमारा पैनल कंट्रोल है, इस कंट्रोल में हम क्या करेंगे, पहले तो इसकी आईडी यहाँ पर ये हो गया। अब यहाँ पर हमें क्या देना है, ओके, तो पैनल कंट्रोल में यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ पर हमें लिखना है डिफ़ॉल्ट बटन। तो डिफ़ॉल्ट बटन अभी हमने कोई बटन यहाँ पे यूज़ नहीं किया है, बट एक बटन हम बनाएंगे जिसका नाम हम दे देते हैं BTN login करके, ठीक है। ये हमारा डिफ़ॉल्ट बटन होगा इसका इस पैनल में। अब इस पैनल के अंदर हमें क्या करना है, इस पैनल के अंदर हमें बनाना है एक टेबल। तो हम फिर से यहाँ पे एक टेबल बनाएंगे। तो आपको क्या करना है, टेबल, ये हमने बनाया एक टेबल। अब ये जो टेबल है इस टेबल का यहाँ पर आपको कुछ प्रॉपर्टी है, लाइक अलाइनमेंट जो है इसका वो आपको यहाँ पे देना है, it's right. Alignment के बाद आपको इसका बॉर्डर अगर आप देना चाहते हो तो ये बॉर्डर आप दे दोगे इस पर। फिर आप इसे यहाँ पे फ्रेम देना चाहते हो तो फ्रेम कैसा होगा, तो यहाँ पे बॉक्स फ्रेम कर देते हैं। और यहाँ पर आपको स्टाइल अगर आप देना चाहते हो, CSS का कोड लगाना चाहते हो तो आप यहाँ दे सकते हो। तो यहाँ पे हम दे देते हैं it's border under space colour colon. अब आप यहाँ पे एक कलर दे दोगे, तो अभी के लिए मैं दे देता हूँ it's red कर देता हूँ, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको यहाँ पे कर देनी है। अब ये जो टेबल है, अब इस टेबल में आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा, आपको यहाँ पे बनाने हैं 3 रो बनाने हैं, ठीक है। तो पहला रो ये है, इसी को हम करेंगे कॉपी, और 2 3 4, ठीक है। तो 4 रो हमने यहाँ पे बना दिए। तो ये हमारा पहला रो। अब जो पहला रो है, इस पहले रो में आपको यहाँ पे एक कॉलम क्रिएट करना होगा, तो हम इसे नीचे लाते हैं यहाँ पे, ठीक है। इसके अंदर हमने क्रिएट किया एक कॉलम। अब ये जो कॉलम होगा, इस कॉलम में सॉरी यहीं पर आप इसे ओके, ये जो कॉलम है यहाँ पर आपको क्या लगाना है, यहाँ पर लगाना आपको स्टार। स्टार मतलब ये मैंडेटरी फील्ड है, और यहाँ पर आपको लिखना है लॉगिन आईडी और आपको लगाना है कोलोन, ठीक है। फिर इसके बाद आप क्या करोगे, इसी के अंदर आपको एक और यहाँ पे टीडी क्रिएट करना है, और ये जो टीडी होगा इसका जो अलाइनमेंट होगा वो आपको देना है सेंटर, और सेंटर नहीं लेफ्ट दे देते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या लेना है, यहाँ पर आपको एक टेक्स्ट बॉक्स कंट्रोल यहाँ पे लगाना है। तो चलेंगे टूल बॉक्स में, यहाँ से हम लेंगे एक टेक्स्ट बॉक्स कंट्रोल, हमने ले लिया। अब ये जो टेक्स्ट बॉक्स कंट्रोल है इसका जो आईडी होगा, आप हर कंट्रोल का आईडी को यहाँ पे रीनेम करेंगे ताकि हमें कोडिंग के वक्त ज़्यादा प्रॉब्लम ना हो। तो txt login ID, ठीक है, ये हमारे कंट्रोल का नाम हो जाएगा और ये हमने इसे सेव कर लिया, ठीक है। तो हमारा एक रो में जो हमने कंट्रोल बनाया था ये तो हमारा बन चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर आ जाते हैं, ये यहाँ पे ये रो यहाँ पे ख़त्म हो जाता है। अब चलेंगे नेक्स्ट वाले रो में, यहाँ पर आ जाते हैं। अब इसके अंदर भी आपको क्या करना है, एक कॉलम यहाँ पे क्रिएट करना है। तो यहाँ पर आ जाते हैं, आपको क्या क्या बनाना है, यहाँ पे टीडी क्रिएट करना है और it's TD, okay. एक मिनट, तो ऊपर जो आपने क्रिएट किया ना, आप यही सेम क्रिएट करोगे। तो आप इसे यहाँ से कॉपी कर लो, ठीक है। ये आपने कॉपी किया और यहाँ पे ये हो रहा है TR यहाँ पे क्लोज हो रहा है और यहाँ पर आपने इसे पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या यूज़र आईडी तो हो गया। अब यहाँ पे क्या होगा, अब यहाँ पे हम पासवर्ड क्रिएट करेंगे, स्टार के बाद पासवर्ड, ओके। तो ये आपका पासवर्ड हो गया। अब यहाँ पर ये टेक्स्ट बॉक्स आएगा। अब ये जो टेक्स्ट बॉक्स है, अब इस ये जो टेक्स्ट बॉक्स है इसका यहाँ पर आपको टेक्स्ट चेंज करना, आईडी चेंज करना है, इसे txt password WORD, okay, txt password. अब यहाँ पर एक चीज़ हमें देना है जो कि पासवर्ड है, तो मैं चाहता हूँ यहाँ पे जो हमारा पासवर्ड हो वो विजिबल ना हो, ठीक है। तो ज़रा से इसे मैं सेव कर लेता हूँ और ज़रा से मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको दिखेगा।
एक मिनट, जो पैनल में मैंने डिफ़ॉल्ट लगाया है वो यहाँ पे एरर दे रहा है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अभी के लिए क्या करेंगे, पैनल का जो ये मैंने यूज़ किया है इसको हम यहाँ से हटा लेते हैं, ठीक है। अभी के लिए मैंने इसे हटा लिया और हम इसे सेव कर लेते हैं, क्योंकि वो बटन मैंने अभी डिक्लेयर नहीं किया है, तो वो कह रहा है कि आपने जो BTN login create किया है वो कहाँ है। तो ये आप देखो ये किस तरफ चला गया, लेफ्ट साइड में चला गया। अच्छा, लॉगिन वाला लेफ्ट साइड में चला गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, हम इसे सेंटर में भी कर लेंगे। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर आपको इंटर करना है यूज़र नेम जो भी है आपका। अब पासवर्ड में क्या करना है, अभी आप पासवर्ड इंटर करोगे तो ये आपको देखो जो भी मैंने डिजिट यहाँ पे इंटर किया हुआ है वो आपको विजिबल हो रहा है। तो हम इसे क्या करना है, इसे अनविजिबल बनाना है। तो उसके लिए क्या करेंगे, जो हमारा पासवर्ड है यहाँ पर एक इसकी प्रॉपर्टी होती है टेक्स्ट मोड करके, text mode is equal to आपको यहाँ पे क्या लिखना है, पासवर्ड। ओके, तो ये पासवर्ड। अब क्या होगा, अब आप इसे सेव कर लोगे तो जब आप इसे रन करोगे तो यहाँ पे ये, इसे एक बार रिफ्रेश करते हैं, तो जब आप यहाँ पे इंटर करोगे कोई चीज़ तो यहाँ पर वो आपको दिखेगा नहीं, ठीक है। तो ये हो गया, अब हमारा पासवर्ड बन गया। अब ये इसका जो हमारा कौन सा था, एक मिनट, तो अरे क्या हुआ, हमने यहाँ पे तो बनाए थे, कितने रो बनाए थे, एक मिनट, तो हमारा एक रो ये है, ठीक है, एक TD ये है, और ये TD के बाद इसका एक यहाँ पे TR आएगा, एक स्लैश TR, ठीक है, इसका रो यहाँ पर हो गया। और अब हमें क्या करना है, अब हमें एक और यहाँ पे रो क्रिएट करना है। चार थे बेसिकली, दो डिलीट हो गया मेरे ख्याल से। ओके, तो ठीक है, अब ये जो है, अब इसमें आपको क्या क्रिएट करना है, यहाँ पे हमारा तो पासवर्ड तो यूजर नेम के लिए मैंने बना लिया। अब हमें बटन लेनी है, तो बटन के लिए हम क्या करेंगे, तो फिर से इसमें भी हम क्रिएट करेंगे कॉलम, और ये जो कॉलम होगा फिर इसका भी आपको क्या देना है, यहाँ पर आ जाएंगे, आपको देना है कॉल स्पेन इक्वल टू आपको दो कॉलम को यहाँ पे मर्ज कर देना है आपस में, और फिर यहाँ पर आपको लेना है एक बटन। तो बटन के लिए टूल बॉक्स में चलेंगे, यहाँ से आपको लेना है बटन। तो ये बटन हमने यहाँ पे इंसर्ट कर दिया। अब ये जो बटन होगा, इस बटन का नाम क्या देते हैं, इस बटन का नाम हम दे देंगे it's BTN, ये दिया मैंने लॉगिन, ठीक है, ये बटन मैंने यहाँ पे दे दिया। अब यहाँ पे जो मेरे पास था पैनल कंट्रोल, आपने यहाँ पे और यहाँ पर जो आपने ये डिफ़ॉल्ट बटन को आपको अब यहाँ पर आपको लिख देना है। तो जब आप इसे लिख दोगे यहाँ पे, अब क्या होगा, अब जब आप इसे रन करोगे तो जो है आपको एरर दिखा रहा था वो आपको नहीं दिखाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो यहाँ पर आपको ये दिख रहा है। अच्छा, ये चला गया लेफ्ट हैंड साइड में, इसको क्या करना है हमें, पैनल है, ये टेबल है। ओके, तो टेबल को देखो अलाइनमेंट राइट किया है ना, अलाइनमेंट राइट किया, इस वजह से ये यहाँ पे प्रॉब्लम दे रहा है। बट अगर हम इसे सेंटर कर देते हैं, अलाइनमेंट सेंटर कर देते हैं, तो अब ये क्या होगा, अब ये आपको यहाँ पे सेंटर में आपको दिखाई देगा।
ओके, तो अब ये आपको सेंटर में यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो इस तरीके से अपने लॉगिन फॉर्म तैयार कर रहे हैं। तो हम कहाँ पे थे, बटन पे थे, तो ये आ गया बटन। तो मैंने बटन यहाँ पर ऐड कर लिया है। अब इस बटन की कोई प्रॉपर्टी अगर आपको देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। लाइक के जो टेक्स्ट है इसका टेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या होगा, ये आपका लॉगिन बटन है, तो आप यहाँ पे लॉगिन लिख देंगे और आप इसे सेव कर लेंगे। ठीक है, तो ये हमारा हो गया। और यहाँ पर आपका ये जो तीसरा जो रो था वो भी यहाँ पे क्रिएट हो गया। अब चलते हैं लास्ट TR control की तरफ। अब इसमें आपको क्या करना है, कुछ और भी यहाँ पे चीज़ें आप लगा सकते हो, जैसे कि अब हमें कुछ लिंक वगैरह देने हैं। ठीक है, तो ये आपका है, इसमें हम क्रिएट करेंगे पहले तो एक कॉलम बनाया। ठीक है, अब ये जो कॉलम होगा इस कॉलम का आपको देना है कॉल स्पेन 2, हम इसे मर्ज करेंगे। ओके, मर्ज करने के बाद यहाँ पर आपको क्या देना है, एक हाइपर लिंक लेना है। तो टूल बॉक्स में चलेंगे और यहाँ से आपको एक हाइपर लिंक लेना है। ठीक है, आपने एक हाइपर लिंक लिया। अब ये जो हाइपर लिंक होगा आईडी हाइपर लिंक ही रहने देते हैं, रन एट सर्वर। और उसके बाद यहाँ पर आपको एक ये जो है आपका, ये जो आप टेक्स्ट देख रहे हो, इस टेक्स्ट को क्या करना है आपको, इसे हम कर देते हैं फॉरगेट पासवर्ड। ओके, ये आपका हो गया फॉरगेट पासवर्ड। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर आएंगे। अब यहाँ पर एक इसकी प्रॉपर्टी होती है नेविगेट URL करके। बेसिकली ये प्रॉपर्टी हम कभी यूज़ करते हैं जब मैं ये चाहता हूँ कि जब भी कोई फॉरगेट पासवर्ड वाले लिंक पे, ये हाइपर लिंक है, जैसे कि आपको अगर लिंक बनाना है आप क्लिक करो, लिंक का काम क्या होता है, जब आप क्लिक करते हो तो वो आपको किसी दूसरे पेज पे जंप ले जाता है या किसी दूसरे पेज को ओपन करता है या किसी दूसरे पेज पे जंप करता है, कुछ भी आप कह सकते हैं। तो यहाँ पर आपको उस पेज का यहाँ पर लिंक देना होता है। तो पर अभी मैंने वो पेज बनाया नहीं है, तो अभी के लिए क्या करते हैं, यहाँ पे हम सिर्फ हैश दे देते हैं कि ये पेज जो होगा वो हम बाद में उसे डिसाइड करेंगे कौन सा पेज है। ठीक है, तो यहाँ पर हमने उसका लिंक नहीं दिया, जब हम वो पेज क्रिएट करेंगे तब हम उसका लिंक दे देंगे। अब ज़रा सा आप इसे सेव कर लो। जब इसे सेव करके एक बार डिज़ाइन भी देखते रहो कि किस तरीके से बन रहा है यहाँ पे। ओके, तो देखो ये आपका आ गया। देखो लॉगिन बटन, यहाँ पर आपने आईडी इंटर किया, यहाँ पे नीचे पासवर्ड, अब यहाँ पे लॉगिन बटन। और सपोज अगर आपने पासवर्ड वगैरह आप भूल गए हैं, फॉरगेट पासवर्ड पर क्लिक करना है तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे। यहाँ पे जब क्लिक करोगे तो कोई एक पेज ओपन होगा, उस पेज का नाम तो आपने दिया नहीं, अगर आपने नाम दिया होता तो क्लिक करते ही वो पेज यहाँ पे ओपन हो जाता। तो ठीक है, अब आगे चलते हैं। इसमें यहाँ पे ये हमारा हो गया। अब इसमें हम एक और यहाँ पे हम लिंक क्रिएट करेंगे। वो कैसे क्रिएट करेंगे, तो अभी के लिए क्या करते हैं, हमें थोड़ा स्पेस चाहिए। तो स्पेस के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास स्पैन कंट्रोल है, हम वो यहाँ पे यूज़ करेंगे स्पैन। और इसमें हम क्या करेंगे, it's a language equal to, language क्या है हमारा, इंग्लिश और यूएस करके होगा कुछ। ठीक है, इंग्लिश यूएस लैंग्वेज ये होगा। अब यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस देंगे, कैसे देंगे आपको स्पेस के लिए, देखिए हर चीज़ के लिए यहाँ पे आपको एक कैरेक्टर मिलता है, तो जैसे कि M% N B S P और सेमीकॉलम। जब आप ये टाइप करोगे इन जब इतना कैरेक्टर जब आप टाइप करोगे तो आपको क्या मिलेगा, थोड़ा सा स्पेस मिलेगा, ठीक है। तो उसके लिए हम यहाँ पे ये टाइप कर लेते हैं, यहाँ पे इसे क्लोज कर दिया। अब इसके जस्ट नीचे आएंगे, फिर से हम क्या करेंगे, एक और हाइपर लिंक यहाँ पे हमने ले लिया, ठीक है। अब ये दूसरा हाइपर लिंक है, यहाँ पर आ जाते हैं। अब ये जो हाइपर लिंक है, इस हाइपर लिंक का आपको क्या देना है, जो टेक्स्ट होगा वो यहाँ पर आपको देना है it's branch user करके, ठीक है। और इसकी भी एक प्रॉपर्टी होती है नेविगेट यूआरएल, ये आपको यहाँ पे, ताकि जब आप इस पर क्लिक करें तो आप किस पेज पे मूव करें वो हम यहाँ पे देंगे। पर जब हमने वो पेज बनाया नहीं है तो उसका लिंक हम नहीं दे सकते, तो सबसे पहले हम वो पेज यहाँ पे क्रिएट करेंगे एंड then उस पेज का लिंक यहाँ पे हम देंगे। अब इसके बाद आपको क्या करना है, फिर से आपको ये जो आपने स्पेन आपने लिखा है इसको कॉपी कर लेना है और यहाँ पर आपको स्पेन टैग को पेस्ट कर देना है स्पेस के लिए, ठीक है। अब अगेन हम क्या करेंगे, हमें फिर से लेना है हाइपर लिंक, तो यहाँ पे हम हाइपर लिंक पे क्लिक करेंगे तो देखिए हाइपर लिंक आ गया। अब इस हाइपर लिंक का टेक्स्ट क्या होगा, तो आप यहाँ से आप दे सकते हो। तो यहाँ पे आप लिखोगे क्या, it's sign up, okay ना, ये आपने दे दिया यहाँ पे। अब इसमें क्या करेंगे, साइन अप के लिए हमारे पास एक टारगेट करके आएगा, ठीक है, टारगेट प्रॉपर्टी होगी। टारगेट में हमें क्या लिखना है, जो भी हमें टारगेट करना है वो क्या करना है, ब्लैंक करना है, ठीक है। एक ब्लैंक पेज ओपन हो, अभी मैं दिखाता हूँ आपको रन करके। तो ये हमने क्लिक किया, अब ज़रा सा इसे हम रन करेंगे, फिर से आपको इसे रिफ्रेश करना होगा। यहाँ पे क्या कह रहा है, यहाँ पे एक चीज़ क्या कह रहा है, hyperlink run server navigate URL, okay. तो यहाँ पे आपको इसके बीच में थोड़ा सा स्पेस आपको देना है, ओके, और ये सही हो गया, ठीक है। यहाँ पर आएंगे, आप इसे रन करोगे, परफेक्ट। तो ये देखो, ये सब क्या है, ये सब तो आपके यहाँ पे हाइपर लिंक जैसा बन रहा है, ठीक है। जो हैंड का सिंबल भी आ रहा है, यहाँ पे भी हैंड का सिंबल आ रहा है, पर ये जो साइन अप है इस पे हैंड का सिंबल नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है, क्योंकि जो एक इसकी जो प्रॉपर्टी होती है नेविगेट यूआरएल, आपने उसे यूज़ किया ही नहीं। तो जब आपने उसे यूज किया ही नहीं तो वो कैसे यहाँ पे वो बनाएगा, ठीक है। तो नेविगेट यूआरएल के लिए आपको क्या लिखना पड़ेगा, नेविगेट यूआरएल, और यहाँ पर आपको उस पर्टिकुलर पेज का लिंक देना होगा। तो मेरे पास वो पेज है नहीं, तो अभी के लिए क्या करेंगे, हम उसे हैश यहाँ पे लिख देते हैं। अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर हम इसे रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये लिंक जैसा आपको दिख रहा है और यहाँ पे ये हैंड का सिंबल भी बन रहा है। तो देखो अब जब आप इस पर क्लिक करोगे साइन अप पे, तो जो मैंने blank target is equal to blank रखा है, तो एक नया पेज यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ठीक है। एक नया टैब ओपन होगा, ठीक है, एक नया टैब ओपन हो गया। तो साइन अप करना है तो आप एक नए पेज पे जाओगे, इस ये पेज ऐसे ही रहेगा। तो इस तरीके से ये बन गया। अब क्या करेंगे, इसमें आगे क्या करना है हमें, तो अब देखो ये जो हमारा है ना डिज़ाइन जो है वो कंप्लीट हो चुका है, सारी की सारी जो डिज़ाइन है वो कंप्लीट हो चुके हैं, बटन भी यहाँ पे हो चुका है। तो इस तरीके से आपने जो डिज़ाइन है वो तैयार कर लिया। अब डिज़ाइन के बाद हमारा जो बच जाता है कि इसका जो कोड होगा वो आपको कैसे करना होगा, ठीक है। तो इसे आप रिफ्रेश कर लो, यहाँ पर आ गए। तो जैसे कि अगर आप लॉगिन करना चाहते हो एज एडमिन, जैसे कि अगर आप ब्रांच मैनेजर हो तो लॉगिन करना चाहते हो तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका जो पेज होगा ब्रांच मैनेजर के लिए, ब्रांच यूजर के लिए, वो वाला पेज ओपन होकर आ जाएगा। और अगर आप नए बंदे हो, साइनअप करना चाहते हो तो आप यहाँ से क्लिक करोगे तो एक रजिस्ट्रेशन जो फॉर्म होगा वो यहाँ पे ओपन होकर आएगा, ठीक है।